जय जिनेंद्र। हनुमान जी की कहानी, हनुमान जी की बात ये मंगलवार को कहते हैं। तो चलिए सुनते हैं हनुमान जी की कहानी। एक बुढ़ी अम्मा, हाँ, उन्हें चार बेटा और चार बहुआ ही। वे बूढ़ी अम्मा रोज हनुमान जी रे भोग लगावता और रोटी चढ़ावता, रोट चढ़ावता और कहता, ए बेटा हनुमान, गम गम गोटो लो हनुमान जी रोटो, मुँह आपने जवानी में देऊं, आप मने बूढ़ापा में दीजो। रोज बूढ़ी अम्मा कहता, हे बेटा हनुमान, मुँह थारी जवानी में सेवा करूं, मने बुढ़ापो आवे जदी आप मारी सेवा करजो। यूं करता करता डोकरी माँ ने बुढ़ापो आई गयो। बूढ़ी हमारे चार बेटा ने चार बहुआ ही पण कोई सेवा नहीं करता। डोकरी माँ दुखियारी बिस्तर में पड़ी रहे, कोई वनारा हाल चाल नहीं पूछे। वो बेटो तो जाने वो सेवा करी, वो बेटो जाने वो सेवा करी, एक दूसरा रे भरोसे रही जावे, कोई रोटी नहीं देवे। यूं करता करता डोकरी माँ ने कदी दो रोटी देता, कदी एक रोटी देता, न डोकरी माँ भूखा रहता। वो बेटो जाने वो रोटी देना आए, वो बेटो जाने वो रोटी देना आए, और डोकरी माँ तो भूखा मरता। थोड़ा दिन रो समय व्यो डोकरी माँ नो मन ही मन हनुमान जी ने याद कीधा, ओ हनुमान जी, मैं आपने जवानी में चत मनु पूजा पाठ कीधा, मैं आपरी सेवा भक्ति कीधी, तो मुँ अबे दुखी हूँ, आप मने आने संभालो। हनुमान जी देखियो चार ही बेटा बहू मारी सेवा नहीं करी रहा है, तो बे मने तो जानो ही पड़ेगा। अणा बुढ़िया मारे जवानी में मने रोट चढ़ायो, तो अबे मने बुढ़ी मारे अटे मने जानो ही पड़ेगा। आधी रात रो समय व्यो हनुमान जी आया ने केवा लागा, हाथ में गोटो लाल लंगोटो, लो भाई रोटो, आप मने जवानी में दीदो, मुँ आपने बुढ़ापा में देऊं। डोकरी देखियो कि मारो हनुमान बेटो रोटो लेने आई गयो। रोज हनुमान जी रात्रा आवे ने डोकरी मारी सेवा करे। डोकरी माँ तो धीरे धीरे हाउ सरपुटिया हिरका वे गया। रोज रोज रोट खाई डोकरी माता हाउ जाड़ा वेवा लागी गया। रोज रोज रोटी खाई ने डोकरी माता हाउ जाड़ा वेवा लागी गया। अबे वहाँ होचो कि डोकरी माँ ने या रोटी कौन देवे, माँ तो थोड़ी थोड़ी रोटी देवा और डोकरी माँ जो हाउस रोटी खानी है तो जाड़ा वेरा। एक दिन कई की दो छाने छाने देखवा लागी कि कौन आवे डोकरी मारे, कहीं न कहीं तो खाता वे तो इस डोकरी माँ जाड़ा व्या। तो देखियो कहीं एक छोरो लाल लंगोटो वालो आवे न आई न मारी सेवा करे, रोटी खवावे पीवावे न पाछो परो जावे।
या इस बात बहुआ आप अपना मनका ने कीधी, अपना घर वाला ने केवे आपा आपणी माँ री सेवा नहीं करा, कोई तो लाल लंगोटी पेरीन रात रा आपरी माँ री सेवा आइन करे न खवावे न पीवावे न पग दाबे न पछे पाछो जावे। बेटा केवा लगा मानी माँ री सेवा कोई और किस तरह कर सके, माँ चार बेटा तो माँ कई काम रहा, पण यह बात तो नहीं वे सके, आज माई छुपीन देखा। तो वे बेटा भी छुपीन देखी रहा। आधिक रात रो समय में आया हनुमान जी, हाथ में गोटो लाल लंगोटो लो बाई रोटो, आप मने जवानी में दीदो मु आपने बुढ़ापा में दूं। बेटा तो देखी लीधा हनुमान जी ने, झट हनुमान जी रा पग पकड़िया कि आप कौन हो, मारी मारी सेवा क्यों करी रा। हनुमान जी बोलिया कि छोड़ो मने, या मारी माँ है, मने मारी मारी सेवा कर दो, करवा दो। बेटा बोलिया कि माँ तो मानी है, आपरी कटु आई। हनुमान जी क्यों कि अगर थानी माँ वेती तो था सेवा करता और मारी माँ है जो मु सेवा करी रू। अबे वे चारी भाई तो हनुमान जी रे पगा में पड़े ने बोले कि आप कौन हो बताई दो, माने गलती वेगी। जट हनुमान जी प्रकट हुआ ने क्यों कि या माँ तो आपरी से, तो आप, आप अणी मारी सेवा क्यों नहीं करो, अने बुढ़ापो आयो सेवा करवारो हक आपरो है। जवानी ही जदी या काम करती तो बेटा वहू ने अच्छी लागती, काम करती जदी सबने वाली लागती, और अबे बुढ़ी वेगी जो वाली नहीं लागे। पण थानी मारे हुणो, थाने चार ही बेटा री मारे रोज रो नियम हो, हर मंगलवार ने मारे रोट चढ़ावती, सेवा पूजा पाठ करती, भोग लगावती ने कहती ओ हनुमान जी जवानी में मुँह आपने रोटी दूँ, आप मने बुढ़ापा में दीजो, जवानी में मुँह आपरी सेवा करूँ, आप मारे बुढ़ापा में करजो। तो मैं वो जो दुनिया में हनुमान कहवे ना राम भक्त, वो हनुमान हूँ। अणी माँ मने जवानी में रोट चढ़ावती, तो अगर आप लोग अणारी सेवा नहीं करी रहा हो तो मुँह अणा में बुढ़ापा में मुँह सेवा करवा आयो।
अगर आप अणी मारी सेवा नहीं करो तो आपरी सेवा बेटा दे की जैसो आपरी परी करी। अणी मारे तो मुँह सेवा कर ले। हनुमान जी बोलिया अणी मारी तो मुँह सेवा कर ले, पण आपरी सेवा कौन करी। वणी दनु बेटा बहू सेवा करवा लगा। हनुमान जी वणी डोकरी री सेवा करे बेटा बहू कोडू जैसी सबरी करावजो और वणा ने दर्शन दीदा जैसा सबने दीजो। वणा डोकरी ने टूटिया जैसा सबने टूटजो। और माँ बाप री सेवा तो करनी ज चाहो, बुढ़ापा में सब माँ बाप री सेवा करजो। जय हनुमान जी की जय। भूल चूक वे तो माफ करजो।